है है हेलो गाइज वोट्स आप वेल्कुन डूमाई चैनल दोस्तों कैसे सब लोग दोस्तों पिछले दो तीन अपता से जब से यह टिक टॉक वर्सस इव्टूब का जो कॉंट्रोवर्सियल मुद्दा है यह सुरू है उसके बाद से बहुत सरी इंडियान्स यह कहता है कि हम के लोग चानीस चीज़े यस ने करेंगे चाहिने इस स्माटफोन लेंगे और स्माटफोन के स्माटफोन के जो सब होते हैं अज्ब आप भी किशनग आप है तो जिससे के बाद रहा है तो थार्ट पर्टी अप्लिकेशन तो आपको यूज करना पड़ता है मतलब लाइक से या फिर एक्जेंडर या फिर एमाइड्रॉप कोई भी तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आप चाहिनीज अप्लिकेशन नहीं यूज करेंगे तो तो सिंप्लिए आपके फोन से मतलब एक्जेंडर से या फिर इमाइड्रॉप कोई भी अप्लिकेशन आप डिलीट कर सकते हैं तो उसको उसके बदले में मतलब आपको एक एप्लिकेशन डाउनलोड करना होगा जिससे आप अपना फाइल से चोटा से चोटा या बारा से बारा आपको सर्च परना होगा जब हेब लिखते हैं तो यहां पे जीव सुइच के जो आपको ऐसे दिखेगा दोस्तों और जब आप यहां से मेरा पहले से install है तो आप application को simply install कर लेना तो यहां से open करता है application को और open करने के बाद आपको कुछ ऐसा interface नाजर आएगा पहले दो option दिखेगा आपको simply आपको skip कर देना है उसके बाद आपको ऐसा interface नाजर आएगा और जो भी है उसको allow कर देना है मतलब आप से storage का permission मंगेगा वो आपको allow करना है नहीं तो आप मतलब application से कोई भी file transfer नहीं कर पहेंगे उस्तों यहां से अगर आप कोई भी phone से connected है तो phone से share कर सकते हैं या फिर कोई भी PC या laptop कोई भी यहां पर देख सकते computer से आप file मतलब ले सकते हैं या फिर computer में कोई भी file आप वेज़ सकते हैं simply उसके लिए आपको क्या करना होगा यहां पर आप देख लीजिए अगर किसी को आप files transfer करना चाहते है तो इसको यहां पर एक hotspot का जो link है यह आपको देखने को मिलेगा तो उस phone से आपको wifi search करके यह hotspot का link मतलब set करना होगा और उसके बाद यहां पर यह जो password है यह वहाला password वहां पर डालना होगा दूस्तों पहले आप अगर कोई भी file send करना चाहते हो तो आपको यहां से simply send करना है और send जग भी option में आप click करते हो तो आपक comments जो भी है फिर context और calendar मतलब आप कोई भी reminder अगर सेट करना चाहते हो मतलब set करके रखा रखा है और reminder किसी को भेजना चाहते हो यहां से भेज सकते हो तो अगर अगर आप पूरा file send करना चाहते हो तो यहां फिर लेप साइट में जो box है उसमें आपको click करना होगा फिर पूर से और देख रहे हैं यहां पर मेरे वीडियो में 580 फाइल से तो अगर मैं यहां से send करना चाहता हूं तो यहां से fully send कर दें मतलब send का option में click करेंगे तो अगर मैं पुरा वीडियो नहीं send करूंगा तो मैं कोई भी application send करूंगा यहां पर view all करता है मतलब देखते हैं पहले ज जो application कुछ भी है मैं अगर यहां से share करना चाहता हूं तो सब्सक्राइब करेंगे उस phone में receive का जो option होगा send के बाद वहां आपको click करना है receive करना है simply और दिख रहे हैं यहां पर scanning हो रहा है इधर और scanning यहां पर चल रहा है तो देख रखते हैं यहां पर जो मेरा डिवाइस है रेडिमी डिवाइस वह आपको नजर आए तो इस मतलब option पर आपको click करना है आपको जो भी device होगा उसका norm यहां पर सो करेगा और दूसरे बाला phone में आपको decline या accept का एक timeline आएगा तो आपको simply accept कर देना है दोस्तों देखिए यह बहुत सी जल्दी मतलब 30 MB का जो application 25 MB का application है बहुत ही जल्दी आ गया तो application share करने का पता आप लोगो कुछ ऐसा इंटरफिस नजर आएगा और आप अपने phone में देख सकते हैं मतलब hotspot या फिर कुछ नहीं आपको देखने को मतलब कुछ भी नहीं on हुआ होगा स्रेफ आपका wifi on है और कुछ नहीं मेरा bluetooth चालो है दूसरे कारण से लेकिन आपके phone में कोई भी और नहीं location मंगेगा कुछ नहीं मंगेगा location भी off है hotspot भी off है देख सकते हैं या पर कुछ नहीं on है दोस्तों यह application आप लोग यूज कर सकते हैं बहुत ही अ दोस्तों आज के लिए वीडियो बस इतना ही और वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लागे तो वीडियो का जरू लाइक कर देना और कॉमेंटर सेर करना और दोस्तों मेरा instagram का लिंग description में दिया हुआ है और आप लोग चाहते हो तो मुझे instagram में follow कर सकते हो तो further information आप ल तो में दूब में दोस्तों में दूब को ऑल खो मताइक कि दोस्तों में दूब वले की कर दोस्तों में?